Hi hello how are you all, क्या हाल है भाई सभी लोगों के। आई होप कि सब लोग बहुत अच्छे हैं, ठीक है। ये वीडियो क्लास हम लोगों की जो UPSE CSE civil service examination होता है, यानी कि आईएएस आईपीएस वाला, ठीक है, उसके लिए हम लोग गाइडेंस सीरीज़ की जो प्लेलिस्ट चल रही है यूट्यूब चैनल पर, ठीक है, उसके अंतर्गत हम लोग यहाँ पे बात करने वाले हैं। और आज का जो टॉपिक है हम लोगों का, how to start UPSC CSE की तैयारी, यानी कि जो बिगनर्स हैं, जो UPSC CSE का जो सिविल सर्विस का एग्ज़ाम है इसको करना तो चाहते हैं इसके बारे में, पर उनके ब-, उन्हें क्या है कि कुछ बेसिक आइडियाज़ या कैसे शुरुआत करें इसके बारे में कुछ भी जानकारी नहीं है, ठीक है। तो उन्हें कैसे करना चाहिए, कहाँ से शुरू करना चाहिए, करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए, ये भी ज़रूरी है, है ना। बहुत सारे लोग आईएएस की एग्ज़ाम में कूद तो जाते हैं पर उन्हें पता ही नहीं कि उन्हें ये करना ही नहीं था, <clears throat> ठीक है। और वो बहुत ही काफ़ी समय क्या करते हैं कि बर्बाद करते हैं और अपनी जवानी जलाते हैं, <laughs> ठीक है। तो चलिए इसमें कुछ पहले पॉइंट्स को हम लोग देख लेते हैं ऐसे ही कि UPSC CSE एग्ज़ाम होता है तो ये माने क्या होता है, ठीक है। कुछ ऐसे ही कुछ पॉइंट्स हम लोग देख लेते हैं। तो देखिए सबसे पहली चीज़ तो देखिए कि ये ऑलमोस्ट वर्ल्ड टफेस्ट एग्ज़ाम है भैया, भारत सरकार का तो सबसे कठिन एग्ज़ाम है ही, ठीक है। ये तकरीबन दुनिया का सबसे कठिन एग्ज़ाम माना जाता है, है ना। और साथ में आप देखेंगे कि 10 लाख हर साल तकरीबन बच्चे फॉर्म भरते हैं, अप्लाई करते हैं, जिसमें से 180 लोग आईएएस बनते हैं। देखिए जो वैकेंसी होती है, जो सीट होती है, मेरे ख्याल से वो 1000 में बोल दूँ तो बहुत ज़्यादा है, ठीक है, 1000 काफ़ी ज़्यादा हो गई। अभी इस बार मेरे ख्याल से 721, अ, सीट दी गई है 2021 के लिए, ठीक है। तो मेरे कहने का मतलब क्या है कि 1000 लोग तकरीबन लिस्ट में आएंगे, लेकिन जिसमें से 180 लोग आईएएस बनेंगे। आप देख सकते हैं कि ये कितना मुश्किल है भैया, है ना। इसका परसेंटेज आप निकाल लें तो 180 मल्टीप्लाइड बाई 100 डिवाइडेड बाई 10 के पावर 6, ठीक है। निकाल लेना है कितना परसेंट आ रहा है, बहुत ही कम परसेंट, 0 पॉइंट समथिंग ये ऐसे कुछ आएगा, जितना भी आएगा। तो आप देख सकते हैं कि रेशियो जो है यहाँ पे बहुत ही कम है भैया, बहुत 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 कम, ठीक है। अच्छा एक और चीज़ आप आगे देखें कि हो सकता है कि आपको 50 से ज़्यादा किताबें पढ़नी पड़ेंगी। अरे भैया जिसने ज़िंदगी में 2 3 4 6 किताबें भी नहीं पढ़ी हों, 50 से ज़्यादा किताबें पढ़नी पड़ेंगी, हो सकता है, ठीक है, ऐसे ज़्यादा। अब देखिए कई लोगों को लगेगा कि क्या मैं डरा रहा हूँ सबको, नहीं, वास्तविकता है। जान जाइए आप कि जिस चीज़ की आप पढ़ाई करने वाले हैं तो वो उसकी हैसियत कितनी है, है ना, उसके लिए कितना संघर्ष, कितनी मेहनत करनी पड़ती है, कितना तपस्या करनी पड़ती है। जान जाएंगे तो उस हिसाब से ही क्या है कि काम करेंगे, ठीक है। मैं डरा नहीं रहा हूँ, मैं वास्तविकता सच्चाई बता रहा हूँ। ये भी हो सकता है कि ये सारी जो किताबें हैं, ठीक है, ये आपको ह्यूमैनिटी के सब्जेक्ट्स मिलने इसमें होते हैं, पढ़ने में हो सकता है कि बोरिंग लगे, जैसे आपका हिस्ट्री हो जाए, ठीक है, पॉलिटी हो जाए, इकोनॉमिक्स हो जाए, कौन पढ़ता है भैया ऐसा, ज्योग्राफी हो जाए, कौन पढ़ता है सब, ह्यूमैनिटी के सब्जेक्ट, एथिक्स हो जाए, कॉन्स्टिट्यूशन हो जाए, यानी कि ऐसे विषय भी आपको पढ़ने पड़ सकते हैं जो कि बोरिंग लग सकता है। ऐसा नहीं है सबके लिए ये अप्लाई नहीं होता है, ठीक है, पर कुछ लोगों के लिए अप्लाई हो सकता है। जैसे जो मैथ और साइंस वाले फील्ड के जो बच्चे होंगे, ठीक है, मैथ साइंस वाले, उनको तो जनरली ये सब बोरिंग ही लगने लगता है, ठीक है। अनलिमिटेड करंट अफेयर्स, यानी कि करंट अफेयर के बारे में कोई बहुत विशेष कोई जानकारी नहीं दे सकता है कि भैया इतना करंट अफेयर पढ़ना है, कितना नहीं पढ़ना है, कुछ भी पूछा जा सकता है, ठीक है। सवाल किसी भी तरीके से यूपीएससी में कैसे भी करके पूछे जा सकते हैं करंट अफेयर से रिलेटेड, ठीक है, ये कोई नहीं बता सकता। दूसरी चीज़, अनलिमिटेड कोचिंग मटेरियल्स और hard to select and sure. बाज़ार में, ठीक है, इतनी ज़्यादा किताबें मौजूद हैं, सिर्फ एक ही सब्जेक्ट की दस दस बीस बीस पचास किताब मौजूद हैं। ये बड़ा ही मुश्किल होता है कि कौन सी वाली किताब सेलेक्ट करी जाए और ये आत्मविश्वास के साथ सेलेक्ट करी जाए कि जो किताब हमने पढ़ रही पढ़ रखे हैं या पढ़ रहे हैं वो किताब क्या है, बहुत ही सही है, ठीक है। तो ये भी बड़ा बड़ी समस्या की बात है। और हो सकता है कि आपको सिर्फ कोर्स ख़त्म करने में, है ना, ये जो पचास किताबें आप देख रहे हैं, ठीक है, इसको पढ़ने में हो सकता है कि एक साल से ज़्यादा लग जाए। यदि आप चार घंटे रोज़ पढ़ेंगे, ठीक है, तो भी ये पूरी संभावना है, पूरी पॉसिबिलिटी है कि एक साल से ज़्यादा लग सकता है, ठीक है। और ये भी हो सकता है कि आपके पास बहुत ज़्यादा पैसा ना हो, ठीक है, स्टडी मटेरियल्स ख़रीदने के लिए या कोचिंग ज्वाइन करने के लिए, ये भी बात हो सकती है, ठीक है। साथ में बहुत ही ही कठिन फेजेस ऑफ एग्ज़ाम होते हैं, जैसे प्री हो गया, मेंस हो गया, इंटरव्यू हो गया, और इसमें कुल मिला के बारह पेपर होता है, ठीक है। ट्वेल्व एग्ज़ाम होता है आपका। ट्वेल्व एग्ज़ाम माने क्या, दो एग्ज़ाम आपके प्रीलिम्स के हो गए, ठीक है, नाइन एग्ज़ाम आपके मेंस के हो गए और एक एग्ज़ाम आपका इंटरव्यू का हो गया, ठीक है। तो प्रीलिम्स, मेंस और इंटरव्यू तीनों मिला के भैया बारह पेपर होता है, ट्वेल्व एग्ज़ाम। अब सोच लीजिए, और तीनों एग्ज़ाम की जो क्वालिटी है या अप्रोच है वो अलग-अलग है। इंटरव्यू में कैसे पूछा जाएगा सवाल, प्रीलिम्स में कैसे पूछे जाएंगे सवाल, मेंस में कैसे पूछे जाएंगे सवाल, है ना, तीनों ही चीज़ें अलग हैं। अरे भैया हमारे क्लास ट्वेल्थ का जो एग्ज़ाम होता था उसमें भी पाँच ही सब्जेक्ट हुआ करते थे, ठीक है, और जो ग्रेजुएशन का भी सब्जेक्ट हुआ करता था मेरे ख्याल से नाइन पेपर हुआ करते थे, फिर उसके बाद छः हो जाते थे। तो बातें समझिए, ठीक है, ये बारह पेपर आप जो देख रहे हैं ना, ये कोई सस्ती चीज़ नहीं है, एक से बढ़कर एक सारे पेपर हैं, ठीक है। उसके साथ में ही कुछ और चीज़ों को हम लोग देखें तो आपको राइटिंग स्किल भी चाहिए, है ना, लिखने की कला भी चाहिए, यानी अच्छा लिखने आना चाहिए। अच्छा माने कि कुछ ऐसा लिखें जिससे कि इम्प्रेशन जमे। उसके बाद जो आप किताबी पढ़ाई पढ़ेंगे, ये बड़ा ज़रूरी चीज़ है, ठीक है। जो किताबी पढ़ाई आप ये पचास किताबें पढ़ेंगे और जो भारत की वास्तविक राजनीति है, <laughs> ठीक है, ये बहुत ही अलग है। यहाँ पर जो I S I P S होते हैं, ठीक है, इनको हिंदी में क्या कहते हैं, ब्यूरोक्रेसी को हिंदी में क्या कहते हैं, नौकरशाह। नौकरशाह होता है माने कि जो आपका एमपी एमएलए होगा या एमपी होगा, ठीक है, या आपके जो मिनिस्टर होंगे, इनका नौकरशाह यानी इनके लिए नौकर को तैयार करना ही आईएएस आईपीएस का काम होता है, ब्यूरोक्रेसी का काम होता है। बात को समझिए थोड़ा सा कि जो आपके एमपी एमएलए हो गए, मिनिस्टर्स हो गए, ठीक है, प्रधानमंत्री मुख्यमंत्री होंगे या जितने भी मंत्रिमंडल या मंत्रालय हो गया है ना, इनके लिए ब्यूरोक्रेसी नौकरशाह होती है। और यही यूपीएससी का काम है कि आईएएस आईपीएस आईआरएस आईएफएस यानी देश में देश में सरकार किसकी होती है भाई, सिंपल सी बात है, जो गवर्नमेंट होती है वो तो जो चुनाव जीतता है वही गवर्नमेंट हो बनाता है, सरकार का गठन करता है। गवर्नमेंट का मुख्य होता है, हेड ऑफ गवर्नमेंट कौन होता है, प्राइम मिनिस्टर होता है, ठीक है। तो इन सारे लोगों में जो भागीदारी देनी है वो किसको देनी है, ठीक है, या इन लोगों की जो नौकरी करनी है वो किसको करनी है, अरे भैया यही तो आईएएस आईपीएस लोग करेंगे, ठीक है। तो मेरे कहने का मतलब क्या है कि आप जैसा समझते हैं, ठीक है, जैसा समझते हैं कि आप किताब की पढ़ाई में ये ये कर लेंगे, वो ऐसे वैसे कर लेंगे, ठीक है, तो जो भारत की राजनीति है वो बहुत ही ख़तरनाक है। ख़तरनाक माने क्या है कि वास्तविक राजनीति किताबों की पढ़ाई से क्या है कि अलग है, ठीक है। मनमाना तरीके से मैं कह लूँ कि बहुत बार काम होता है, आपके ट्रांसफ़र भी बहुत होंगे, नौकरी में भी आप जाने के बाद होंगे, ठीक है। तो आप अपने हिसाब से कुछ भी करने की सोचेंगे, ठीक है, या यहाँ तक कि कॉन्स्टिट्यूशनल काम कर रहे होंगे, संवैधानिक काम कर रहे होंगे, नियम के हिसाब से काम कर रहे होंगे, तो भी आपके ट्रांसफ़र होंगे। क्यों क्यों होंगे? क्योंकि आपकी बहुत सारी नेताओं से रोज़ बहसबाजी होती रहेगी, ठीक है। चलिए उसके बाद देखिए, हो सकता है कि आपके परिवार, आपके दोस्त, आपका समाज आपको सपोर्ट ना करते हों, ठीक है, ये भी हो सकता है। वैसे भी हमारा भारतीय समाज कैसा ही है समझ सकते हैं आप, ठीक है, हमेशा एक दूसरे की बुराई करते रहना, ट्रोल करते रहना, ठीक है, खिंचाई करते रहना। अभी मेरे ख्याल से इन इन देवी जी का क्या नाम है इनका, ठीक है, इन देवी जी के नाम पे खूब ट्रोल हो रहा है, ठीक है, और इनके जो हस्बैंड साहब है वो बना क्या रहे थे, बनवा रहे थे ये, ठीक है। तो इसलिए तो भारतीय समाज ऐसा ही है भाई, हो सकता है कि परिवार, दोस्त, समाज या आपको सपोर्ट ही ना करते हों, पढ़ाई तो करना चाह रहे हैं यूपीएससी के, लेकिन वो सपोर्ट ही नहीं करते हों तो कैसे करेंगे? क्या आप खुद अकेले हिम्मत रखते हो? ठीक है, ये सवाल बड़ा ज़रूरी है। और ये हमेशा आपको डर लगा रहेगा सिलेक्शन का कि यदि सेलेक्ट नहीं हुए तो क्या होगा, ठीक है, क्योंकि अभी आपने देख लिया दस लाख लोगों में, ठीक है, सेलेक्ट होने वाले लोगों की संख्या है सात सौ इक्कीस इस बार, और आईएएस बनने वालों की संख्या है एक सौ अस्सी। तो क्या दस लाख लोगों में से एक सौ अस्सी लोग सेलेक्ट होंगे तो उस एक सौ अस्सी लोगों में आप आएंगे कि नहीं आएंगे? यदि नहीं आएंगे तो क्या होगा? तो ये डर हमेशा ही रहेगा, ठीक है, और ये लाजमी है, स्वाभाविक सी बात है।
उसके बाद कम से कम आपको एक सब्जेक्ट में तो एक्सपर्ट बनना ही पड़ेगा, जो कि आपका ऑप्शनल सब्जेक्ट होगा, ठीक है। यानी कि इतनी सारी पढ़ाई तो करनी है, साथ में क्या करना है कि एक सब्जेक्ट में एक्सपर्ट भी होना है, एकदम धुरंधर होना है, इतनी पढ़ाई करनी है आपको। और साथ में यदि आप नौकरी में ज्वाइन होते हैं, ठीक है, ठीक है, सब कुछ अच्छा रहा, आप आईएएस बनते हैं, तो आईएएस बनने के बाद ये ना सोचिए कि ऑफिस में जाने के बाद सिर्फ आप मज़े ही करेंगे। मज़े नहीं करेंगे भैया, रोज़ लोगों की भीड़ लगी होगी, ठीक है, रोज़ की रोज़ साहब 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 मेरा ये हो गया, मेरा वो हो गया, ठीक है। उसी में तब तक सांसद विधायक का फ़ोन भी आते रहेगा, ठीक है, मंत्रियों का फ़ोन भी आते रहेगा, टॉर्चर पे टॉर्चर होते रहेंगे, है ना। तो ये मत समझिए कि आईएएस बनना मतलब क्या है कि नौकरी का सिर्फ मज़े ही उठाने, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें तो मैंने सिर्फ ये बता दिया कि यूपीएससी में कुछ ऐसी अच्छी ऐसी ऐसी चीज़ें क्या हैं कि होनी पड़ती हैं। चलिए अब देखेंगे कि यदि इन सारी चीज़ों के बाद भी आप हिम्मत रखते हैं, ठीक है, या आपको लगता है कि वाकई में आपको यूपीएससी की तैयारी करनी है, तो अब कैसे शुरू करेंगे। देखिए, जो सबसे पहला स्टेप आता है जो मैं समझता हूँ, ठीक है, क्यों यूपीएससी की तैयारी क्यों करनी है, आईएएस क्यों बनना है, ठीक है, या आईपीएस क्यों बनना है, आपको एक इस तरीके का प्रशासनिक अधिकारी क्यों बनना है भैया, इसके लिए आपके लिए पास एक बहुत बड़ी वजह होनी चाहिए। यदि इस बात का जवाब यदि आपके पास है तो मान के चलिए कि आपकी 90% ठीक है तैयारी हो गई। यदि आपके पास, ठीक है, इस क्यों का जवाब है तो ये मान के चलिए कि आपकी 90% की तैयारी हो गई है। जितने भी लोग पास नहीं कर पाते हैं इस एग्ज़ाम में, वो सिर्फ क्या होते हैं, एक रैट रेस, चूहे की भीड़ का, है ना, चूहे की भीड़ का हिस्सा होते हैं। उन्हें ये पता ही नहीं होता है कि वो क्यों कर रहे हैं, कहाँ जा रहे हैं, किस लिए जा रहे हैं, उन्हें ये पता ही नहीं है, ठीक है। तो आप रैट रेस में शामिल मत होइए, ठीक है। आपके पास 100% जवाब होना चाहिए, श्योर होना पड़ेगा आपको, निश्चित होना पड़ेगा क्यों, ठीक है। इसके कुछ ऐसे एग्जाम्पल होते हैं जो बच्चे एस्पिरेंट सोचते रहते हैं दिमाग में। ऐसे ही हो सकता है कि उनको पावर चाहिए, उनका राजाओं जैसा जीने का मिजाज है, ठीक है, किंगशिप आइडियाज़ है, यानी कि वो शासन करना चाहते हैं, वो ताकत हासिल करना, सत्ता हासिल करना चाहते हैं, ठीक है। कुछ लोगों के ऐसे विचार भी होते हैं, ठीक है। हो सकता है कि आपको प्रेस्टीज यानी पद प्रतिष्ठा अच्छी लगती हो, करप्शन यानी पैसे अच्छे लगते हो, ठीक है। 50 से 100 करोड़ यदि साल के करप्शन करके मिलेंगे तो किसको अच्छा नहीं लगेगा, ठीक है। तो ऐसे भी बहुत सारे लोगों की मानसिकताएं होती हैं, ठीक है। उसके बाद हो सकता है कि आप पढ़ने लिखने में बहुत पैशनेट हो, रुचि रख हो आपकी पढ़ने के लिए, ठीक है। आप दुश्मन को जवाब देना चाहते हो या आप अपनी प्रेमिका को जवाब देना चाहते हो, ठुकरा के मेरा प्यार इंतकाम देखेगी, ठीक है। या आप नॉलेज सीकर हो, यानी कि आपको ज्ञान की तलाश हो, ये भी हो सकता है। या आप अपने आप को साबित करना चाहते हैं, प्रूफ करना चाहते हैं कि मेरे भीतर भी देखो टैलेंट है, मैं ये हूँ वो हूँ फलाना ढिमका, है ना, मैं सुपरमैन हूँ, ऐसा साबित करना चाहते हो। या ये भी हो सकता है कि आपने अपनी ज़िंदगी में इतने खाली हैं, ठीक है, इतने खाली हैं, वेल्ले हैं, वेल्ले, वेल्ले पंजाबी में कहते हैं ना इसको, ठीक है, वेल्ले हैं, इतने खाली हैं कि आपके पास कोई काम ही नहीं है, आप फ्री हैं। तो फ्री फ्री पड़े हुए थे, सोचे कि चलिए ठीक है कि तब तक यूपीएससी की पढ़ाई ही कर लेते हैं, ठीक है, ये भी हो सकता है। या हो सकता है कि आप नौकरी के बाद, ठीक है, आईएएस के बाद इलेक्शन में पार्टिसिपेट करेंगे और आप एमपी एमएलए के बाद आप पीएम सीएम बनना चाहते हो, ठीक है, बन सकते हैं। सुभाष चंद्र बोस जैसा सोचना पड़ेगा, बन जाएंगे, बहुत बड़ी चीज़ नहीं है, ठीक है। या आप हो सकता है कि एक अच्छी नौकरी, एक अच्छी ज़िंदगी जीना चाहते हो, या ये भी हो सकता है कि आईएएस के बाद आपका कुछ और बहुत बड़ा टारगेट हो। जैसे आप अभी एक चैनल देखते हैं, ठीक है, जिसके को फाउंडर हैं रोमन सैनी सर, ठीक है, वो खुद भी आईएएस रहे हैं, मेरे ख्याल से इनकी 18 रैंक रही है। तो अनअकैडमी का अभी आप प्लेटफॉर्म देख सकते हैं कि मेरे ख्याल से तकरीबन एक साल का 8000 करोड़ टर्नओवर है, ठीक है। तो कहाँ से शुरू हुआ? एक इंसान, ठीक है, जो आईएएस का नौकरी किया, ठीक है, और उसने इस्तीफ़ा दिया और यहाँ से यहाँ पहुँचा। तो मेरे कहने का मतलब है कि हो सकता है कि आपके दिमाग में आईएएस के बाद कुछ बड़ा टारगेट रखते हों, तो जो भी रखते हो भैया, ठीक है, इस इन सारे टारगेट्स में से कोई ना कोई जो भी आपका टारगेट है वो फिक्स होना चाहिए, वो निश्चित एकदम हंड्रेड परसेंट श्योर होना चाहिए, एकदम पता होना चाहिए खुद को आपको कि ये काम जो मैं कर रहा हूँ ना, ये इसीलिए कर रहा हूँ, यानी यूपीएससी मुझे बनना है, ठीक है, तो अपने मेरे चार दुश्मन हैं, चारों का एनकाउंटर करवाना है, ठीक है, या मेरा मेरी प्रेमिका है तो उसके घर पे जाके हंगामा करने हैं, ठीक है, या मुझे किसी से बदला लेना है, या पैसे कमाने हैं, अमीर बनना है, ठीक है, जो भी आपकी समझ है, विचार है, ठीक है, उसके लिए आपको एक मजबूती से अफेक्शनेट होना पड़ेगा, जज्बाती होना पड़ेगा, ठीक है, क्योंकि यदि आप जज्बाती नहीं होंगे, इस क्यों का जवाब आपके पास नहीं होगा, ठीक है, तो ये सारी बातें होने वाली हैं। या तो आप ये बातें कर लीजिए, ठीक है, या तो अदरवाइज़ ये क्या होगा, पढ़ाई में मन नहीं लगेगा, ठीक है, पढ़ने का कोई टाइम शेड्यूल नहीं होगा, यानी नियम कानून नहीं होंगे, ठीक है, डेली रूटीन कोई फिक्स नहीं होगा, ठीक है, कब क्या पढ़ना है क्या नहीं पढ़ना है कुछ पता ही नहीं है, नो नो डेली न्यूज़पेपर, ठीक है, आप रोज़ अखबार भी नहीं पढ़ेंगे, न्यूज़पेपर भी नहीं पढ़ेंगे, है ना, देर रात तक आप सोएंगे, है ना, यानी जैसे दो बजे तीन बजे तक बारह बजे तक सोएंगे और उसके बाद सुबह आठ नौ बजे दस बजे तक जगेंगे। अरे भैया, जब ज़िंदगी में कोई ताकत है ही नहीं, ठीक है, क्योंकि इधर आप इन सारी चीज़ों के लिए पैशनेट ही नहीं है, क्यों का जवाब ही नहीं है, तो यही सारी सस्ती ज़िंदगी में तो यही सब होता रहता है, ठीक है। आपका जो जज्बात होंगे या जुड़ाव होगा फेसबुक के, व्हाट्सअप, सोशल साइट्स बहुत ज़्यादा होगा, ठीक है, यहाँ पे लोग बकैती बहुत करते हैं बैठ बैठ के, ठीक है, तो आप भी करेंगे, ऑनलाइन ग्रुप डिस्कशन करेंगे, बकवास, ठीक है। मैं देखता हूँ बहुत सारे बच्चे टेलीग्राम में यूपीएससी के चैनल बना लिए हैं, ठीक है, और वहाँ पर क्या करते हैं कि क्विज़ दिन भर वो क्विज़ सॉल्व करते रहते हैं, करंट अफेयर आते जाता रहता है, देखते रहते हैं, ठीक। ये क्या है भैया, ये भीड़ का हिस्सा है, बकैती है ये सब, ठीक है। पढ़ने वाला बच्चा ये सारी नौटंकी नहीं करेगा, बचिए यहाँ से।
और साथ में आप देखें कि हमेशा आप नेताओं की राजनीति में घुसे हुए होंगे, ठीक है। अच्छा, आरक्षण के लिए ये मुद्दा, जाति धर्म के लिए ये मुद्दा, पाकिस्तान में ये मुद्दा, श्रीलंका में क्या हुआ, अमेरिका में क्या हुआ, कौन नेता क्या बोल दिया, ठीक है। गर्मा गर्म मुद्दों से आप हमेशा क्या करेंगे, भरे हुए होंगे। आपके दिन भर की जो चर्चा होगी ना, पढ़ाई लिखाई होगी नहीं, आप यही सारी बातें कर रहे होंगे कि कौन नेता किसको क्या बोल दिया, मैं किस पार्टी का बिलोंग करता हूँ, मैं किस पार्टी को सपोर्ट करता हूँ, कौन सा नेता अच्छा है, कौन सा नेता ख़राब है, है ना। देखिए, यूपीएससी एक ऐसी पढ़ाई होती है, राजनीति का आपको ज्ञाता होना है, ठीक है। पढ़ते जाएंगे तो जो अब पॉलिटिकल साइंस है या पॉलिटिक्स है, देखिए पॉलिटिकल साइंस के बाद पॉलिटिक्स आती है, जो राजनीति का आप ज्ञाता तो बनेंगे, ठीक है, लेकिन फिर भी आपको न्यूट्रल ही होना पड़ा है, न्यूट्रल ही होना पड़ेगा, ठीक है। न्यूट्रल माने क्या है कि आपको किसी भी जाति धर्म या समाज संप्रदाय भेदभाव इस तरीके के विचार नहीं रखनी है, ठीक है। किसी पार्टी के लिए आपको सपोर्ट नहीं करना है, खिलाफ नहीं जाना है। बातें समझ में आ रही है? तो जब यही सारी चीज़ें हो रही होंगी, ठीक है, नेताओं की राजनीति में घुसे हुए होंगे, साथ में आपको सामाजिक राजनीतिक और एथिकल कुछ नज़रिया या कोई समझ ही नहीं होगी, क्योंकि आपने पढ़ाई लिखाई किया ही नहीं, तो आपको पता ही नहीं है इन सारी चीज़ों के बारे में, आपका बुद्धि आपकी ज्ञान विकसित ही नहीं होगी, ठीक है। ये भी होगा, फ्रस्ट्रेशन होगा, टेंशन होगा, डिप्रेशन होगा, स्वाभाविक है ये सारी बातें। बहुत सारा समय आपका ख़राब कहीं ना कहीं इधर उधर बर्बाद होगा, ठीक है, बहुत ज़्यादा समय बर्बाद होगा। आप अपनी ज़िंदगी और गोल के लिए डिसरिस्पेक्टफुल हो जाएंगे, आप अपने आप को ही, ठीक है, हीनता की निगाह से देखेंगे, इम्पेशेंस होंगे, ठीक है, धैर्यता नहीं बिगड़ेगी आपकी। तो मेरे कहने का मतलब क्या है कि पहला स्टेप क्यों करना है आपको, यदि इसको आप जानते हैं तो 90% आपकी तैयारी की मेहनत ख़त्म हो गई। जानिए इसको, पहले तलाशिए, ठीक है, तभी स्टेप टू में आगे बढ़ेंगे। पहले इसको तलाश लीजिए क्यों करना है। वैसे भी इस ज़िंदगी में, सॉरी ज़िंदगी कह रहा हूँ मैं, इस दुनिया में, ठीक है, अभी तकरीबन 8 बिलियन लोग हैं, यानी 8 अरब इंसान हैं, और हमारे अपने ही देश में लगभग 150 करोड़ इंसान हैं। 150 करोड़ इंसान में, ठीक है, मैं ये बता सकता हूँ कि 99.9% जनसंख्या मूर्ख है, और ये बेवकूफ़ हैं और ये पागल हैं, ठीक है, इन्हें कुछ नहीं पता कि ये क्यों कर रहे हैं। तो बस आप समझ जाइए भैया कि क्या आप इन लोगों की भीड़ में हैं जिन्हें, जिसको ये पता ही नहीं कि मैं यूपीएससी करना तो चाहता हूँ लेकिन क्यों करना चाहता हूँ, पता ही नहीं है, ठीक है। तो ऐसी भीड़ का हिस्सा मत बनिए, आप अपनी ज़िंदगी को एक मकसद दें। ज़िंदगी बहुत छोटी है और ये समय के साथ ख़त्म हो जाती है, ठीक है। तो चलिए इसमें और कुछ आगे देखते हैं। स्टेप टू, दूसरा स्टेप है क्या करना आपको, सबसे पहले तो detail analysis of exam and syllabus. अब आपको दूसरे स्टेप में ये पता करना है कि ये यूपीएससी क्या होती है, ठीक है, इसका सिलेबस क्या होता है, इसका एग्ज़ाम क्या होता है, ये सारी चीज़ों के बारे में ही बात करनी है। यूपीएससी का क्या होती है, ये कौन से सवाल पूछती है और यही सवाल क्यों पूछा जाता है एग्ज़ाम में, ठीक है, ये सारी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए, ठीक है। उसके बाद आप जो पहला काम करेंगे, सबसे ज़रूरी, सबसे पहले सिलेबस को आप डाउनलोड करेंगे और उसको प्रिंट करेंगे, ठीक है, प्रीलिम्स के और मेंस दोनों के ही। सिलेबस प्रिंट करने के बाद उसमें जो कुछ भी लिखा है ना, ठीक है, प्रीलिम्स और मेंस का, प्रीलिम्स का सिलेबस आपको बस देखेंगे तो बहुत छोटा सा इतना सही है, ठीक है, और मेंस का तकरीबन तीन चार पेज का है, ठीक, तीन चार पेज का है। तो उसमें ऐसे दिया है, पहले जीएस पेपर वन दे दिया, ठीक है, इसमें कुछ टॉपिक्स दे दिए, जीएस पेपर टू दे दिया, उसमें कुछ टॉपिक दे दिया, ठीक है, जीएस पेपर थ्री दे दिया, इसमें कुछ टॉपिक दे दिया, जीएस पेपर फोर इसमें कुछ टॉपिक दे दिया। आपका जो ऑप्शनल रहेगा, ठीक है, ऑप्शनल के बारे में कुछ इस तरह से टॉपिक दे दिया, ठीक है। तो दूसरा काम क्या करना है, सबसे पहले तो भैया आप डाउनलोड करेंगे सिलेबस को और उसको प्रिंट करेंगे प्रीलिम्स और मेंस के लिए, दोनों के लिए, और उसमें जो सारे वर्ड है ना, उन सारे वर्ड को पहले तो चेक करो कि वो सारे वर्ड होते क्या हैं। जैसे प्रीलिम्स में लिखा है गवर्नेंस, ठीक है, तो पहले ऐसे ही गूगल में सर्च करो कि ये गवर्नेंस क्या होता है, पता तो चले कि आपको किस चीज़ की पढ़ाई करनी है, ठीक है। तो यानी कि मेरे कहने का मतलब क्या है कि जो प्रीलिम्स है और जो मेंस है, इसका जो सिलेबस होगा इसके बारे में डिटेल एनालिसिस होनी चाहिए, ठीक है, ये एकदम बढ़िया से पता होना चाहिए। तो उसमें आप ऐसे मैं जनरली बता दूं, प्रीलिम्स के दो पेपर होते हैं, जीएस के 200 नंबर के, सी सेट के ये भी 200 नंबर के, लेकिन ये क्वालिफाइंग होता है, ठीक है। क्वालिफाइंग माने कि इसमें 80 सवाल होते हैं, जिसमें से आपको 27 सवाल या फिर वन थर्ड क्वेश्चन करके पास हो जाने हैं, ठीक है। यानी 80 का वन थर्ड क्वेश्चन, ठीक है, कितना हो गया, 27 सवाल, ठीक है, तकरीबन 27 सवाल आपको सॉल्व करने हैं बिना नेगेटिव वाले, ठीक है, बिना नेगेटिव सिर्फ पॉजिटिव वाले, और आप पास हो जाएंगे। इसके मेरिट से या कट ऑफ से कुछ फ़र्क नहीं पड़ता है। और ये रहा आपका जीएस का पेपर 200 नंबर का। इस 200 के नंबर में से तकरीबन मान के चलिए कि आपको 55% लाने हैं, ठीक है, 55% माने आपके 110 नंबर, ठीक। क्या बातें समझ में आ रही हैं, ठीक है, 110 नंबर है ना, 110 नंबर लाएंगे तो मेरे ख्याल से सेफ रहेंगे, हो सकता है कि आप क्वालिफाई करेंगे अच्छे से, ठीक है। उसके बाद मेंस के जो पेपर होते हैं उसमें आप तकरीबन 9 पेपर होता है, ठीक है, 9 में से 2 आपका क्या होता है, क्वालिफाइंग होता है, यानी कि सात ही पेपर होता है जिसके मार्क्स जोड़े जाते हैं और साथ में एक इंटरव्यू का, ठीक। ऑप्शनल के लिए आप कुछ कोई ऑप्शनल एक सब्जेक्ट को चूज़ करेंगे और हवा हवाई तरीके से चूज़ नहीं करेंगे, साइंटिफिक ऑब्जर्वेशन। हो सकता है कि जो सब्जेक्ट आपको पढ़ने में अच्छा लगता हो उसका सिलेबस ज़्यादा हो, ठीक है, या हो सकता है कि जो सब्जेक्ट आपको पढ़ने में अच्छा लगता हो उसमें यूपीएससी मार्क्स ही नहीं देती हो। हो सकता है कि कोई सब्जेक्ट का सिलेबस ज़्यादा है, ठीक है, उसमें यूपीएससी अच्छे अच्छे मार्क्स दे रही है, ठीक है। हो सकता है कि किसी सब्जेक्ट का ट्रेंड अभी ख़राब चल रहा है, है ना। इस तरीके से साइंटिफिक ऑब्जर्वेशन करेंगे कि कौन सा सब्जेक्ट लेना है आपको, ठीक है, उसके बाद ही एक ऑप्शनल सब्जेक्ट चूज़ करेंगे। और एक और चीज़, यूपीएससी क्या है कि कभी भी फैक्चुअल चीज़ों को जैसे पीसीएस में पूछा जाता है वैसा नहीं इसमें सवाल पूछे जाते हैं। ऐसा नहीं पूछा जाएगा कि ताजमहल कहाँ है, ठीक है, आगरा में है, लाल किला कहाँ है, है ना, ऐसा नहीं पूछेगा। ऐसा नहीं पूछेगा कि भैया उत्तर प्रदेश की राजधानी क्या है, है ना, कौन सी ट्रेन किस साल में बनी हुई थी। ये सारी चीज़ें जो जी ए जी के होता है, जी एस होता है, ठीक है, फैक्चुअल चीज़ें यहाँ पे तो नहीं पूछी जाती, पी सी एस में पूछी जाती हैं।
उसके बाद आप देखिए कॉन्सेप्ट बिल्डिंग पर, है ना, आपको समझने पर ध्यान देना पड़ेगा। पेपर हमेशा ही रैंडम होते हैं, अनप्रेडिक्टेबल होता है, है ना। यूपीएससी में कोई कोचिंग वाले या कोई ज्ञानी, है ना, कोई कुछ भी ये अनुमान नहीं लगा सकता कि कौन से सवाल पूछे जाएंगे, कहाँ से पूछे जाएंगे, ये बिल्कुल रैंडम होता है, अनप्रेडिक्टेबल, कुछ भी पूछा जा सकता है भैया। भले ही बात ही इस बात को दिमाग में घुसा लीजिए, समझा लीजिए अपने आप को, ठीक है। और आपको न्यूज़पेपर तो पढ़ना ही पड़ेगा, इसकी आवश्यकता पड़ेगी। और हमेशा हमेशा ही आपको न्यूट्रल होना पड़ेगा, ऑब्जेक्टिविटी को फॉलो करना पड़ेगा, पालन करना पड़ेगा। देखिए ऑब्जेक्टिविटी कहने का मतलब क्या है कि आप जब पढ़ेंगे ना, ठीक है, तो कभी-कभी आपको लगेगा कि आपके पूर्वाग्रह हो गए या आपके विचार या सिद्धांत, ठीक है, जो वर्तमान स्थिति है सरकार की उससे मेल-जोल नहीं खा रही है, या कोई नेता, कोई पार्टी का, कोई सरकारी आदमी आपको बहुत पसंद आ जाएगा या किसी से आप बहुत दुश्मनी करने लगेंगे, तो न तो आपको किसी से क्या कर, किसी को बहुत ज़्यादा फेवर करना है और न तो किसी से आपको बहुत ज़्यादा हेट करना है, ठीक है। इसको न्यूट्रलिटी कहते हैं। ऑब्जेक्टिविटी माने निष्पक्षवाद, है ना, यानी सबके हिसाब से आपको एक समान रहना है, ठीक है। ये बड़ा ही ज़रूरी है। आमतौर पर यदि ऐसे नहीं होंगे तो आपकी आंसर राइटिंग में, आपकी आंसर राइटिंग में आपका क्या है कि सवाल में आपका, आपके विचार, आपकी मानसिकताएं झलकती हैं, ठीक है, बचेंगे इससे। प्रीलिम्स और मेंस दोनों के लिए क्या है, डिफरेंट अप्रोच है, ठीक है। हमेशा आपको अपने लिखने की जो कला है, लेखन शैली है, राइटिंग स्किल है, उसको सुधारना पड़ेगा, ठीक है। और सबसे ज़्यादा ज़रूरी चीज़, आप पूरा फोकस करेंगे भैया, what is the core of UPSC, UPSC का कोर क्या है, है ना। जैसे रावण था, रावण ही था ना कि जिसको नाभि में मारेंगे तो ही मरेगा, उसको उसके सिर काटेंगे तो एक और नया सिर आ जाएगा, उसको मारेंगे तो ज़िंदा हो जाएगा। राम जो थे, भगवान श्री राम, मर्यादा पुरुषोत्तम श्री राम, उन्होंने उनको जैसे ही पता चला कि राम को कहाँ मारना है, उसके नाभि में, सॉरी <laughs> राम बोला हूँ मैं, राम जी को पता चला कि रावण को कहाँ मारना है, नाभि में। जैसे ही नाभि में मारेंगे वो मर जाएगा। उसी तरह से कौन था, हिरण्यकश्यप था, है ना, जो न दिन में मनु मरूँ, न रात में मरूँ, न शाम को, ऐसे कुछ था ना कि ना अंदर ना बाहर, ना इंसान से ना जानवर से, मतलब कोई मुझे मार ही ना पाए। तब वहाँ पे जो हम लोग के नरसिंह भगवान थे, विष्णु का अवतार लेते हैं और वो उसको किस तरीके से मारते हैं, ठीक है। तो यूपीएससी को किस तरीके से आपको काटना है, है ना। पेड़ है आपके पास कोई, मान लीजिए कि ये पेड़ है, इस पेड़ को आप गिराना चाहते हैं काट के, तो ये पता होना चाहिए भैया कि इसको यहाँ से जड़ से काटना पड़ेगा, तब ये पेड़ गिरेगा, है ना। इसकी पत्तियाँ आप नोच रहे हो, ठीक है, एक साल तक नोच रहे हो, दो साल तक, और सोच रहे हैं कि पत-, कि ये पेड़ गिर ही नहीं रहा है। कैसे गिरेगा भाई? पत्तियां नोचते जाएंगे, ये पत्तियां और इस पर लगती जाएंगी, नई नई आती जाएंगे, ठीक है। तो कोर आपको पता होना चाहिए कि यूपीएससी को किस तरीके से आपको क्रैक करना है, ठीक है। और कोशिश करेंगे हमेशा इसको पता लगाने की, और ट्रिक्स और स्मार्टनेस हमेशा इस्तेमाल करेंगे, नो स्ट्रगल। जितने भी लोग कहते हैं कि मैं बहुत स्ट्रगल करता हूँ, मुझे लगता है कि वो बेवकूफ़ हैं, गधे हैं, उनका दिमाग, उनका आईक्यू लेवल, उनकी बुद्धि विकसित नहीं हुई है, ठीक है। एक ल-, क्या कहते हैं, गधा भी स्ट्रगल करता है दिन भर के, ठीक है, शाम को उसको वहीं थोड़े से चारा मिल जाता है खाने के लिए, बात समझिएगा, ठीक है, इंसान और जानवर में। तो गधा नहीं बनना है, स्ट्रगल नहीं करना है। ये जितने लोग कहते हैं ना कि मैं छः साल से स्ट्रगल कर रहा हूँ, दो साल से स्ट्रगल कर रहा हूँ, मुझे लगता है ये बेवकूफ़ लोग हैं, ठीक है। तो ऐसी सारी चीज़ों से, ऐसे लोगों की मानसिकताओं से बचेंगे। ट्रिक्स और स्मार्टनेस ढूंढने की कोशिश करिए। यूपीएससी में बहुत जगहों पर ट्रिक्स, हैक्स, स्मार्टनेस ये सब होता है, ठीक है, इसको अपने भीतर लाएंगे, ये होता है, मैं इन सारी चीज़ों को खारिज नहीं कर रहा हूँ, होता ही है, ठीक है। चलिए उसके बाद अब स्टेप थ्री देखेंगे। यदि इसके बाद भी आप कुछ चीज़ों को सहमति रखते हैं, ठीक है, तो स्टेप थ्री क्या है भैया, आपको अपने को पहचानना है, ठीक है। Know your limit and psychology, आपको अपनी सीमाएं और अपना मनोविज्ञान, अपनी बुद्धि, अपना ज्ञान, अपना दिमाग आपको जानना है, ठीक है। कहते हैं ना कि जो खुद को नहीं जानता वो दुनिया को कैसे जानेगा। जब आप अपने को ही नहीं जानेंगे तो आप यूपीएससी को कैसे समझेंगे, ठीक है। तो आपको पता होना चाहिए कि यूपीएससी यदि हंड्रेड पॉइंट्स है, ठीक है, और मान लीजिए कि आप सिक्सटी पॉइंट पर अभी हैं, तो आप चालीस पॉइंट पर और कैसे बढ़ाएंगे, या यूपीएससी जितना चाहिए, जितना मांगती है उतना कैसे जाएंगे। तो भैया आपको ये पता होना चाहिए ना कि यूपीएससी का क्वालिटी हंड्रेड पॉइंट और मैं हूँ सिक्सटी पॉइंट, या मैं हूँ टेन पॉइंट पे, या थर्टी पॉइंट पे, या सेवेंटी पॉइंट पे, नाइन्टी पॉइंट पे, मैं कहाँ पे हूँ बताइए। आपको यदि सौ पॉइंट पे जाना है, ठीक है, और आपकी बुद्धि, आपका दिमाग इस तरीके से इसके इर्द गिर्द घूम रहा है, तो आपको ये भली भांति पता होना चाहिए कि मुझे यहाँ से यहाँ कैसे आना है, इसके लिए क्या-क्या चीज़ मुझे करनी पड़ेंगी। बताइए, क्या ये बातें समझ में आ रही हैं, ठीक है। तो इसमें जैसे कुछ ऐसी बातें हैं कि कौन सा लैंग्वेज आपके लिए आसान है, ठीक है, कौन सी भाषा, कौन सी भाषा लैंग्वेज आपको समझ में आती है, हिंदी, इंग्लिश, जो भी समझ में आती हो, ठीक है, ये आपको पता होनी चाहिए। कौन सी किताब में आप कंफर्टेबल फील करते हैं, यानी कौन सी किताब पढ़ के आपको अच्छे से समझ में आता है, अच्छा लगता है पढ़ने में, ठीक है। सेल्फ स्टडी करनी है कि कोचिंग ज्वाइन करना है, दिल्ली जाना है कि नहीं जाना है, ठीक है, अकेले पढ़ना चाहते हैं या ग्रुप में पढ़ना चाहते हैं, कौन सा यूट्यूब चैनल आप फॉलो करना चाहते हैं, कौन सी सोशल साइट्स सोशल साइट्स आप फॉलो करना चाहते हैं और कितने समय के लिए करना चाहते हैं, ठीक है। और क्या ये लोगों को बताना है कि नहीं बताना है कि आप आईएएस की तैयारी कर रहे हैं, कलेक्टर बनने वाले हैं, ठीक है। तो क्या करना है कि ये सारी चीज़ें तो आपको भली भांति पता ही होनी चाहिए, ठीक है। उसके बाद आप कोई सेरेमनी हो गया, फंक्शन हो गया, शादी ब्याह, बर्थडे पार्टी, ये सब करना चाहते हैं, अटेंड करना चाहते हैं कि नहीं, ठीक है, ये पता होना चाहिए आपको। आपको ये पता इसलिए होना चाहिए कि यदि ये सारी चीज़ें अटेंड कर रहे हैं और यूपीएससी है हंड्रेड पॉइंट और आप यदि हैं फोर्टी पॉइंट और ये सारी चीज़ें यदि आप अटेंड करेंगे और आपको यहाँ से यहाँ पहुँचना है, ठीक है, तो पहुँचने में बाधा बनेगी, तो इसलिए आपको अटेंड नहीं करना चाहिए, ठीक है, बताइए, है ना। तो ये पता होना चाहिए खुद को। दूसरा आदमी आके थोड़ी कहेगा कि यूपीएससी की पढ़ाई करने वाले बच्चे शादी ब्याह बच्चे, है ना, ये सब नहीं करते हैं। अरे भाई ये कहाँ लिखा है? गीता में लिखा है, महाभारत में लिखा है, कहाँ लिखा है? ये सारी चीज़ें बकवास बातें हैं, ठीक है। आपको पता होना चाहिए कि आपके हिसाब से क्या करना है। लोग शादी करके भी एग्ज़ाम क्वालिफाई करते हैं, बिना शादी के भी नहीं कर पाते हैं, है ना।
ठीक है, मेरे ख्याल से बातें समझ में आ रही हैं। कौन सी चीज़ से आप इंस्पायर्ड और एनर्जेटिक फील करते हैं, ये भी आपको पता होना चाहिए, ठीक है। कौन सा टीचर आपके हिसाब से आपको सही लगते हैं, ठीक है। डेली आंसर राइटिंग करनी है कि नहीं करनी है, ठीक है। कौन सी टेस्ट सीरीज़ ज्वाइन करनी है कि नहीं करनी है और कितनी टेस्ट सीरीज़ ज्वाइन करनी है, ठीक है। अच्छा, कुछ इन सारी चीज़ों में मेरी व्यक्तिगत बातें यदि आप जानना चाहते हो तो मैं बता दूं। अच्छा, एक और चीज़ यहाँ पे है, ठीक है, इंटरटेनमेंट कितना करना है, मूवीज़, फ्रेंड्स, रिलेशनशिप यानी कि दोस्ती, प्यार, मोहब्बत, ये सब करनी है कि नहीं करनी है, और कितना अटेम्प्ट आप देंगे यूपीएससी को, ठीक है, या आपको कितना लगता है कि कितने अटेम्प्ट में आप क्वालिफाई कर सकते हैं, ये भी आपको पता होना चाहिए, ठीक है। अच्छा, मेरी व्यक्तिगत निजी राय मानेंगे, ठीक है, तो मैं इसमें कुछ चीज़ों को काट देता हूँ, मैं किन चीज़ों को समझता हूँ, ठीक है। दिल्ली जाना बहुत ज़रूरी नहीं है, ठीक है, कोचिंग ज्वाइन करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी नहीं है, ठीक है। और ये ग्रुप स्टडी का तो कोई मतलब मैं नहीं समझता हूँ, चार पांच लोग इकट्ठे बैठ के कुछ भी पढ़ रहे हैं, ठीक है, मुझे उतना बहुत वो ऐसा समझ में नहीं आता है। पढ़ाई लिखाई मतलब थोड़ा अकेले एकांत में रह के पढ़ाई करिए, ठीक है। हाँ, डिबेट करना हो यदि आप नौसिखवे हों, जैसे कि आपको बोलने में शर्म आती हो, लज्जा आती हो, तो डिबेट करने के लिए आप ग्रुप में बहस कर सकते हैं, ठीक है। बहुत सारे बच्चे ऐसे होते हैं, जैसे अब मान लो कोई ग्रेजुएट ग्रेजुएशन कर रहा है या क्लास ट्वेल्थ में है, या अभी बहुत सारे बच्चे पोस्ट ग्रेजुएट भी हो जाते हैं, उनको बोलने लिखने बोलने में, बात करने में, डिबेट करने में क्या है कि शर्म आती है, उनका मुंह खुला नहीं है, बंद है, ठीक ठीक है, वो फ्रैंक नहीं है, काफ़ी ज़्यादा ओपन नहीं है, तो उनको क्या है कि दिक्कत होती है। तो आप डिबेट करने के लिए ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। वैसे तो ग्रुप स्टडी को मैं खारिज करता हूँ, ठीक है। सोशल साइट जो समझ में आए वो इस्तेमाल करो, क्या फ़र्क पड़ता है इससे, ठीक है। बताओ या ना बताओ इससे क्या फ़र्क पड़ता है, मुझे वो सब बहुत चीज़ें समझ में आती है नहीं, ठीक है। सेरेमनी आप ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है, ज़िंदगी को एंजॉय करते रहिए, है ना। अपनी ज़िंदगी में कुछ चीज़ें होती हैं जिससे आप इंस्पायर्ड होते हैं, उसको भी साथ में रखिए, ठीक है। Daily answer writing, daily answer writing नहीं करनी है, ठीक, बकवास चीज़ें हैं ये सब। मैं बहुत सारे लोगों को देखता हूँ रोज़ के रोज़ आंसर राइटिंग लिख रहे हैं एक पेज का, बेकार चीज़ है, ठीक है। प्रीलिम्स के बाद मैं आपको बता दूं, तकरीबन दो महीने आपको टाइम मिलते हैं मेंस के लिए, तो दो महीने में आंसर राइटिंग कर लेना भाई। पहले प्रीलिम्स को तो क्वालिफाई करो, प्रीलिम्स क्वालिफाई हुआ ही नहीं और मेंस के लिए आंसर राइटिंग कर रहे हैं, ठीक है। मैं मैं इस बात को पूरी तरह से खारिज नहीं कर रहा हूँ कि आंसर राइटिंग नहीं करनी चाहिए, ठीक है। जिन लोगों को बहुत ज़्यादा लगता है कि उन्हें लिखना चाहिए, ठीक है, तो वो लिखें, लेकिन आंसर राइटिंग में, इवैल्यूएशन में बहुत ज़्यादा समय खर्च होता है, ठीक है। पढ़ाई करने से ज़्यादा समय खर्च होगा, ठीक है। एक घंटे में आपने एक आंसर को लिखा, एक घंटे में आप बहुत ज़्यादा कंटेंट तैयार कर सकते थे, पढ़ाई कर सकते थे, ठीक है। तो मैं इस बात को खारिज करता हूँ, बहुत सारे लोग मेरे इस बात से असहमत भी हो सकते हैं, ठीक है। टेस्ट सीरीज़ ज्वाइन करनी है चाहिए, ठीक है, मेरे ख्याल से, लेकिन एक, ज़्यादा नहीं, सिर्फ एक, ठीक है। और उसी एक एक टेस्ट सीरीज़ को क्या करना है कि अच्छे से प्रैक्टिस करनी है, ठीक है। और इसमें भाषा तो ठीक है, कोई बहुत वैसा लगता नहीं है, ठीक है। मेरे ख्याल से मैं मुझे हिंदी और इंग्लिश दोनों ही भाषाओं में मैं बहुत ही क्या है सहज हूँ, आसान हूँ, मुझे पढ़ने लिखने बोलने समझने में कोई दिक्कत नहीं होती है, ठीक है। तो भाषा आप जो चाहें वो चूज़ कर सकते हैं, ठीक है। ज़्यादा किताबें भी इकट्ठी नहीं करनी है। तो मेरे ख्याल से मैं अपनी कुछ इसमें राय बता दिया। इंटरटेनमेंट बिल्कुल करो भैया, मूवीज़ देखो, दोस्ती प्यार मोहब्बत सब करो, इसमें कोई गलती नहीं है, ठीक, सब चलेगा, सब जायज़ है। Everything is fair in love and war, मेरे ख्याल से लियो टॉलस्टॉय साहब ने कहा था, वार एंड पीस उनकी एक बुक है उसी में, ठीक है। तो देखिए इसके बाद अब जो हम लोगों का स्टेप फोर आता है, इसमें क्या करना है कि आपको किताबें पढ़नी है, ठीक है, और साथ में यूपीएससी के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर को भी लगाना है, ठीक। और ये दोनों काम कैसे करने भैया, पैरेलल, है ना। जैसे कि एक हफ्ते तक कुछ किताबों को आपने पढ़ लिया, ठीक है, दस दिनों तक कुछ चैप्टर को पढ़ लिया, तो उस चैप्टर से संबंधित या उस किताब से संबंधित, ठीक है, कुछ प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन को क्या करें आप डिस्कस करें, ठीक है, देखें, सॉल्व करें, देखें कि आ रहा है कि नहीं आ रहा है, कितना नहीं आ रहा है, क्यों नहीं आ रहा है, है ना। जैसे आपने मॉडर्न हिस्ट्री की बात करूं, ठीक है, तो मॉडर्न हिस्ट्री के लिए आपने जैसे स्पेक्ट्रम की किताब पढ़ लिया, ठीक है, स्पेक्ट्रम की किताब यदि अच्छे से आप रोज़ रोज़ पढ़ेंगे, चार छः घंटे पढ़ेंगे, तो मेरे ख्याल से पंद्रह बीस दिनों में अच्छे से पढ़ी जा सकती है, ठीक है। तो मान लीजिए पंद्रह बीस दिनों में आपने मॉडर्न हिस्ट्री पढ़ लिया, तो मॉडर्न हिस्ट्री के प्रीलिम्स और मेंस के क्वेश्चन को क्या करें आप सॉल्व करें, ठीक है। अच्छा, मैं इस वीडियो क्लास में तो मैं किताब के बारे में, बुक लिस्ट के बारे में तो बात नहीं कर रहा हूँ, ठीक है। जिन लोगों को किताब की लिस्ट चाहिए होगी तो मुझे कमेंट सेक्शन में बताएंगे, ठीक है। मैं अगला वीडियो बना दूंगा कि कौन-कौन सी किताब पढ़नी है, कौन-कौन सी किताब नहीं पढ़नी है, फॉलो कौन-कौन सी, मतलब बेसिकली किताब फॉलो करनी चाहिए, ठीक है। तो स्टेप फोर में आप ये काम करेंगे। उसके बाद तकरीबन छः महीनों तक, ठीक है, कोई करंट अफेयर नहीं पढ़ना है। यदि आप नौसिखुए हैं, नए नए इंसान आए हैं यूपीएससी के फील्ड में, ठीक है, तो तकरीबन छः महीने तक करंट अफेयर पढ़िए ही मत, सिर्फ कोर सब्जेक्ट पढ़िए, ठीक है। या बहुत करें तो ऐसे नेताओं की बहसबाजी देख लीजिए, ठीक है, उससे थोड़ा सा आपका इंटरेस्ट बढ़ेगा, आपको पता चलेगा कि राजनीति में कितनी वाहियात चीज़ें भी होती हैं, कितना एक से बढ़कर एक कार्टून जो है कितने बड़े नौटंकी बाज हैं सब, ठीक है। तो इससे क्या है कि थोड़ा आपका इंटरेस्ट भी बढ़ेगा, ठीक है। कुछ नेता अच्छे भी हैं तो उनसे आप इंस्पायर्ड भी होंगे। मेनली आपको क्या है कि करंट अफेयर तो तकरीबन लगभग छः महीनों तक नहीं पढ़ने की कोशिश करनी है, ठीक। उसके बाद प्रैक्टिकल होना है भैया, शुरू में दो तीन घंटे ही पढ़ने हैं, ज़्यादा नहीं पढ़ना है। चलो मैं आज से बीस घंटे पढ़ूंगा, आज से मैंने सोलह घंटे के टाइम टेबल बना लिए हैं, ठीक है। ये सब नौसिखवे और नौटंकी बाज करने वाले लड़कों से बचेंगे कि छः बजे जगेंगे, सात बजे खाएंगे, आठ बजे बाथरूम जाएंगे, उसके बाद ये करेंगे, उसके बाद वो करेंगे, मतलब मिनट मिनट का वो टाइम टेबल जो बनाते हैं, घंटे घंटे का टाइम टेबल बनाते हैं, वो सारी चीज़ों से बचिए, ठीक है। दो तीन घंटे शुरू में स्टार्ट करिए, कभी भी पढ़ लीजिए, दिन में पढ़ लिए, रात में पढ़ लिए, कभी भी, ठीक है, इस तरीके से। और यदि आपका कोई मेथड काम नहीं करता है तो उस मेथड को बदलेंगे भी, ठीक है। और इसी तरीके से ये चीज़ों को कंटिन्यू करेंगे।
और जब एग्ज़ाम आने वाला होगा तो उसके दो तीन महीने, चार महीने पहले एक जो आपने टेस्ट सीरीज़ ज्वाइन करी है उस टेस्ट सीरीज़ को अच्छे से रिवाइज़ करेंगे, एग्ज़ाम में जाके देंगे। और सबसे ज़रूरी चीज़, एक और चीज़ मैं बता दूँ, निष्काम कर्मयोग, ठीक है, इसको आप अपनी ज़िंदगी में अभी से उतार लें। इसका मतलब होता है कि इंसान सिर्फ कर्म कर सकता है, फल उसको मिलेगा कि नहीं मिलेगा, फल माने फ्रू, फ्रूट वाला फल नहीं, ठीक है, फल मिलेगा कि नहीं मिलेगा ये उसके हाथ, हक में या हाथ में है ही नहीं, ठीक है। तो निष्काम कर्मयोग माने क्या होता है, आप अपना काम करेंगे, ठीक है, फल के बारे में आप विचार ही नहीं करेंगे, मिलेगा मिलेगा, नहीं मिलेगा नहीं मिलेगा, क्योंकि फल के बारे में आप विचार करके भी, सोच के भी आप मन की अपने अशांति को ही बर्बाद करेंगे, क्योंकि फल के बारे में सोचने से आपको फल मिलने वाला है नहीं, ठीक है। तो जब एग्ज़ाम देने जाएंगे तो हो गया तो भी अच्छी बात, नहीं हुआ तो भी अच्छी बात, कोई और काम करेंगे, ठीक है। पढ़ाई लिखाई तो आपने कर ही लिया है, पढ़ाई लिखाई यदि आपने कर लिया है, ठीक है, तो उसके बाद क्या है कि इस तरीके की चीज़ों को भी फॉलो करेंगे, निष्काम कर्मयोग, ठीक है, गीता की ये बात है। तो शुभकामनाएं, बेस्ट विशेष। कैसा लगा इस बारे में कमेंट सेक्शन में आप अपनी बात रखें, ठीक है, समझाइए, बताइए कहाँ पे दिक्कत है, कहाँ पे डाउट्स है, क्या समस्याएं आ रही हैं, मुझे किस तरीके की और वीडियो लेकर आनी चाहिए। तो मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए क्या करिए, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, खुश रहिए।